Lokpal की नियुक्ति में देरी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को फटकार लगाई है और इस मामले पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ हैं कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राशिद अल्वी साहब। सर, आखिर क्या वजह है कि सुप्रीम कोर्ट को सरकार को यह कहना पड़ रहा है कि भाई Lokpal की नियुक्ति आप जल्दी करिए?
सुप्रीम कोर्ट के इस निर्देश और फटकार की रोशनी में अगर आप देखना चाहें तो आपको पता चलेगा कि इस सरकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ जो शोर मचा हुआ है उसमें कितनी सच्चाई है। अगर आप भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं तो सुप्रीम कोर्ट को यह कहना क्यों पड़ रहा है? आपने अभी तक Lokpal की नियुक्ति क्यों नहीं की? क्या कारण है?
बिल्कुल सर, मैं इसी से जुड़ा एक सवाल लेना चाहता हूं कि अगर हम बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो या केंद्र सरकार के जितने भी सीनियर मिनिस्टर, वो हमेशा ये कहने से नहीं चूकते हैं कि हमारी सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धि यही है कि तीन सालों में कोई बड़ा स्कैम नहीं हुआ, घोटाला नहीं हुआ। अगर कोई स्कैम नहीं हुआ, कोई घोटाला हुआ नहीं हुआ, मंशा साफ है, तो आखिर Lokpal में नियुक्ति की देरी की क्या वजह है?
लेकिन देश की जनता भी जानती है, भारतीय जनता पार्टी के नेता भी जानते हैं और विपक्ष भी जानता है कि भारतीय जनता पार्टी के पास अथा पैसा कहां से आ रहा है। अगर ये भ्रष्टाचार नहीं है तो क्या है?
क्या तो एक आखिरी कमेंट सर, क्या आपको लगता है कि आगे आप क्या देख रहे हैं Lokpal की नियुक्ति को लेकर, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने कहा, अब आपको आगे क्या दिखता है?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट के इस निर्देश के बाद अगर नहीं करते हैं तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो सकता है। करेंगे नहीं करेंगे, इस सवाल का जवाब तो प्रधानमंत्री के अलावा कोई दे नहीं सकता।
तो ये थे कांग्रेस के नेता राशिद अल्वी और इनका साफ तौर से कहना है कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया है, सरकार को जल्द से जल्द Lokpal की नियुक्ति करनी चाहिए। कैमरामैन इमानुअल के साथ सुमंत कुमार, एपीएन दिल्ली।